Hello everyone, you're most welcome once again in this YouTube channel English DN. Guys, I'm back here once again with a new lecture. आपके सामने एक नया सा लेक्चर फिर से स्वागत करता हूं। चलिए देखते हैं इस लेक्चर में क्या डिस्कस करने वाले हैं। एक्चुअली गाइस, मैंने पिछले लेक्चर में जो है काफ़ी चीज़ें डिस्कस की थी। जैसे मैंने डिस्कस किया था कि मैटर क्या होता है, मास क्या होता है और वेट क्या होता है, यानी द्रव्यमान क्या होता है, भार क्या होता है, द्रव्य क्या होता है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स क्या होता है यानी अंतराणविक बल क्या होता है, इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस क्या होता है, अंतराणविक स्थान क्या होता है। तो काफ़ी चीज़ें हम लोगों ने बात किया था। और जहाँ तक कि हम लोगों ने स्मॉल जी का भी डिस्कशन कर लिया था, यानी स्मॉल जी क्या होती है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होता है यानी गुरुत्वीय त्वरण होता है, इसका मान कितना होता है हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था, ठीक है। तो आज नेक्स्ट वीडियो में यानी इस वीडियो में हम लोग क्या बात करने वाले हैं, चलिए देखते हैं। अगर मैं आपके सामने दो चीज़ें रखूं, एक बॉल यहाँ रखूं और एक बॉल यहाँ रखूं, तो आप उसको कैसे पता लगाएंगे कि कौन सी बॉल ज़्यादा है और कौन सी बॉल कम है, ठीक है। इसको पता लगाने के लिए हम लोगों को एक चीज़ पढ़ना पड़ता है जिसको कहते हैं density, और हिंदी में इसको कहते हैं घनत्व, ठीक है। अब देखिए, और घनत्व को पढ़ने से पहले हम लोगों को पहले दो चीज़ें पढ़ना पड़ेगा। एक पहली चीज़ हम लोग पढ़-, पढ़ना पड़ेगा जिसको मास कहते हैं, और सेकंड जो पढ़ना पड़ेगा उसको आयतन कहते हैं। जैसा कि हम लोगों ने क्या है कि हम लोगों ने पिछले लेक्चर में मास के बारे में डिस्कस कर लिया है और काफ़ी बातें कर ली कि मास क्या होता है। चलिए फिर भी हम लोग बता देते हैं कि मास क्या होता है। देखिए, amount of matter is called mass, आप सिंपल ऐसा कह सकते हैं, यानी किसी जो कोई वस्तु होती है उस वस्तु में क्या अमाउंट ऑफ मैटर, पदार्थ की कितनी मात्रा है वही उसकी क्या कहलाती है, मास कहलाती है, ठीक है। अब देख लेते हैं कि आयतन क्या होता है, ठीक है। आयतन क्या होता है, देखिए आयतन सिंपल सी चीज़ होती है, जैसे कि कोई वस्तु है वो कितना स्थान घेरती है वही उसका क्या कहलाता है, आयतन कहलाता है, ठीक है। इसका जो मात्रक होता है सेंटीमीटर क्यूब या मीटर क्यूब आप कह सकते हो, ठीक है। जैसे मैं आपके सामने एक छोटी सी चीज़ लेता हूँ, देखिए मोबाइल है, ठीक है, ये मोबाइल है। अब देखिए ये मोबाइल इतना स्थान घेर रही है, ठीक है ना, इतना स्थान घेर रही है, यही इसका क्या, क्या कहलाएगा, आयतन कहलाएगा। अब इसी प्रकार मैं एक बॉक्स लेता हूँ, ठीक है ना, ये मैं आपके सामने एक बॉक्स लिया हूँ, देखिए ये देखिए बॉक्स लिया हूँ, ठीक है, इतना बड़ा, और ये जो मोबाइल से है ये बॉक्स थोड़ा सा बड़ा है। अब देखिए ये थोड़ा सा अधिक स्थान घेर रही है, तो बोलिए आयतन किसका ज़्यादा होगा, इस बॉक्स का होगा या फिर इस मोबाइल का होगा। आप बोलेंगे सर इस बॉक्स का आयतन ज़्यादा होगा। उम्मीद है कि अभी आप मास और आयतन के बारे में समझ गए हो, ठीक है ना। अब देखिए अगर मैं बात करूं density क्या होती है, जैसा कि मैंने बताया किसी पदार्थ को बताने के लिए कौन सा ज़्यादा है कौन सा अधिक है, उसको पढ़ने के लिए आप क्या पढ़ना पड़ेगा, density. तो दो चीज़ों की हमने बात कर ली, यानी मास और volume, यानी क्या कहते हैं द्रव्यमान और आयतन की बात कर ली। अब देखते हैं कि घनत्व क्या होता है, यानी density क्या होती है, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, density बोलते हैं, ठीक है ना। पहले इसका फार्मूला देख लेते हैं, तुरंत समझ जाएंगे, ठीक है ना। फार्मूला क्या होता है, यानी density is equal to mass upon volume. कहने का मतलब है घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। यानी अगर इसको क्या कहते हैं, किसी वस्तु के इकाई आयतन के द्रव्यमान को क्या कहते हैं? घनत्व कहते हैं। यानी कोई चीज़ है, कोई वस्तु है, ठीक है, कोई वस्तु है, अगर उसका आयतन हम इकाई कर दे, एक कर दे, ठीक है ना, एक मीटर क्यूब या एक सेंटीमीटर क्यूब कर दे, तो उसके जो, उसका जो द्रव्यमान होगा वो क्या कहलाएगा? घनत्व कहलाएगा, ठीक है। इससे पता क्या चलता है, इसके पता क्या चलता है कि कोई चीज़ कितनी भारी है, कौन सी चीज़ ज़्यादा है, कौन सी कम है। जैसे कि मैंने शुरू में दो बॉल लिया था, एक बॉल यहाँ पर लिया था और एक बॉल यहाँ, देख लीजिए एक बॉल यहाँ है और एक बॉल यहाँ है, ठीक है ना। अब देखिए दोनों सेम कलर की है, दोनों सेम सेम है, और यहाँ भी वो सेम है, वहाँ भी सेम है। अब आप कैसे पता लगाएंगे सर ये वाली जो ये बॉल है ये भारी है कि ये है, यानी ये ज़्यादा है कि ये ज़्यादा है। देखिए क्या है, इसका volume तो सेम है, यानी आयतन क्या है, सेम है, इधर भी सेम है और उधर भी सेम है। अब कैसे बताएंगे सर ये ज़्यादा है कि ये ज़्यादा है, ठीक है ना। उसको बताने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, उसको इसकी density निकालनी पड़ेगी कि इसकी density क्या है। volume तो सेम है लेकिन इसका मास, इसमें कितनी ठूस ठूस के कितनी अमाउंट ऑफ मैटर भरी गई है, जिसमें इसका द्रव्यमान ज़्यादा होगा वही क्या होगी, वो चीज़ भारी होगी, ठीक है ना। अब अगर कोई चीज़ आपके सामने सेम सेम चीज़ रखी हुई है, अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि कौन सा भारी, ये भारी है कि वो भारी है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, यानी volume तो उसका सेम है, आयतन तो सेम है, यानी वो स्थान तो सेम ही घेर रही है, लेकिन उसमें अमाउंट ऑफ मैटर, द्रव्य की कितनी मात्रा है, ये क्या बताएगा, उसका भार बता देगा वहाँ पर, ठीक है ना। आशा है कि आपको छोटी सी वीडियो है पसंद आई होगी। And keep on watching my video if you like these all videos. अगर आप इस तरीके से वीडियो पसंद करते हैं तो please subscribe my YouTube channel and share करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आपके लिए मैं लाता रहूँगा। Thank you so much, bye bye.